नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और TechYard में आपका फिर से स्वागत है। तो आज मैं वो वीडियो बनाने जा रहा हूं जो आप लोगों ने बहुत दिन से मुझसे पूछा है, वो है क्या है इस पीसी के अंदर, क्या है पीसी का कॉन्फ़िगरेशन, क्या है स्पेसिफिकेशन, बेसिकली सेम है। तो आज मैं इस वीडियो में बहुत शॉर्ट टाइम में आपको बताऊंगा कि क्या क्या कंपोनेंट है इसके अंदर, और उसके बाद थोड़ा बहुत डिस्कस करूंगा कि पीसी कैसे मैंने बनाया था, क्या क्या मेरे दिमाग में था और कैसे पीसी बना था टोटली। तो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंत में। और एक वीडियो में डेडिकेटेड वीडियो Xiaomi के लिए बनाऊंगा, जो है बहुत लोगों का ये क्वेश्चन है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ बहुत दिन से कि MIUI का जो फास्टबूट रोम या फिर अपडेट अपडेट करने का जो रोम होता है, बेसिकली डिफरेंट टाइप का रोम होता है और कहाँ से डाउनलोड करोगे, ये बहुत कुछ क्वेश्चन मुझे बहुत दिन से मिल रहा है, वो भी मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। तो देर की इस बात का, चलिए देखा जाए कि क्या है इस पीसी के अंदर।
तो दोस्तों अगर मैं केस की बात करूँ पहले, तो केस जो है, है यहाँ पे यह है Corsair Carbide Spec 3। बहुत ही एक क्या बताऊँ मैं, लो कॉस्ट एक केस है यहाँ पे। मिड टावर केस है कोर्शियर की तरफ से, इससे बेसिक लाइनअप है कोर्शियर का ये। और ओपन एयर सिस्टम है, दोनों एलईडी फैंस है वहाँ पे रेड कलर का। और यहाँ पे देख सकते हो इंटरनल जो है केबल मैनेजमेंट उतना भी अच्छा नहीं है, सॉरी फॉर that. और जो कूलर हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वो भी कोर्शियर का है, Corsair Hydro H sixty. और यहाँ पे जो भी प्रोसेसर, मदरबोर्ड, ग्राफिक्स कार्ड है आप देख सकते हो, मैं बाद में उनके बारे में बताऊंगा। और कोर्शियर का ही R M seven fifty X जो SMPS हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। वन टी बी का हार्ड डिस्क है यहाँ पे, वो भी सीगेट का, और दो टी बी का वेस्टर्न डिजिटल का एलिमेंट्स हार्ड डिस्क हम लोग एक्सटर्नल यूज़ करते हैं। और दोस्तों अगर मैं ग्राफ मदरबोर्ड के बारे में आऊँ तो यहाँ पे कोर्शियर का कुछ भी नहीं है, Gigabyte Z one seventy X gaming three motherboard है जो इंटेल सिक्स और सेवन जनरेशन को सपोर्ट करता है, और आप यहाँ पे ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। प्रोसेसर है core i seven six seven zero zero K और ये भी सिक्स जनरेशन का है और इसको हम लोग ओवरक्लॉक कर सकते हैं। बेस फ्रीक्वेंसी है चार गीगाहर्ट्ज़ का। और ग्राफिक्स कार्ड के मामले में अगर मैं हम लोग आए तो ग्राफिक्स कार्ड है Asus Strix nine seventy G T X और फोर जी बी का इसका वी रैम मेमोरी है। और सोलह जी बी का टोटल RAM हम लोग यूज़ करते हैं, दो आठ जी बी का स्टिक है, डुअल चैनल रैम्स है ये, और दो हज़ार चार सौ एम एच मेगा हर्ट्ज़ है इनका actually frequency Intel X M P module में। और यहाँ पे Sandisk Ultra two SATA six S S D two fifty six G B का हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। कीबोर्ड बहुत ही बेसिक है, अमेजॉन बेसिक से हम लोगों ने इसको ख़रीदा है, बहुत ही बेसिक कीबोर्ड है लेकिन हमारा काम अच्छे से चल जाता है। और यह है कोर्शियर का हारपून माउस जो एक हाई डी पी I mouse है।
तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया कि पीसी के अंदर क्या है। तो आ, हाँ पहले बता दूं, बहुत हाई फाई हाई क्वालिटी चीज़ें नहीं है। जी अगर बहुत लोगों का क्वेश्चन होगा कि क्यों 970, क्योंकि जब हम लोगों ने पीसी असेंबल किया था तो 970 एक बहुत अच्छा उस टाइम में एटलीस्ट बहुत अच्छा एक ग्राफिक्स कार्ड था। उसके बाद टेन सेवेंटी, टेन सिक्सटी या फिर टेन एट्टी और उसके बाद टेन एट्टी टाई मार्केट में आ गया। हम लोगों ने नहीं सोचा कि अपग्रेड करेंगे। और बहुत लोगों का ये भी क्वेश्चन है क्यों सिक्स सेवन ज़ीरो ज़ीरो के, क्यों फाइव फिफ्टी नाइन ट्वेंटी या फिर fifty nine sorry fifty eight twenty या फिर फिफ्टी नाइन थर्टी नहीं है, क्यों इंटेल एक्सट्रीम एडिशन का प्रोसेसर नहीं है? क्योंकि जो काम हम लोग करते हैं यहाँ पे नॉर्मली, पहले तो मैं बताऊँ वीडियो एडिटिंग, तो उसके लिए जो जैसे एडिटिंग हम लोग करते हैं एटलीस्ट वहाँ पे इससे ज़्यादा चाहिए भी नहीं। और सिक्स सेवन ज़ीरो ज़ीरो के जब मैंने ख़रीदा था मार्केट में यही था, सेवन सीरीज़ नहीं आया था, सेवन जनरेशन नहीं आया था, तो उस टाइम में सिक्स सेवन ज़ीरो ज़ीरो के ही मार्केट में लीडर था। और गीगाबाइट क्यू नॉर्मली मैं लोगों को Asus या फिर एम एस आई के लिए कहने को बाई करने के लिए कहता हूँ, लेकिन गीगाबाइट क्यू क्योंकि गीगाबाइट का जो सर्विस सेंटर है इस कोलकाता में वो काफ़ी अच्छा है, मेरे साथ काफ़ी अच्छे से वो लोग पेश आए, उनका सर्विस भी काफ़ी काफ़ी अच्छा है, तो इसीलिए गीगाबाइट मैं ख़रीद लिया। और गेमिंग फाइव में ख़रीद सकता था, लेकिन गेमिंग फाइव मैं ख़रीदा नहीं क्योंकि वहाँ पे और उसके साथ अगर मैं कंपेयर करूँ गेमिंग थ्री का तो सिर्फ और सिर्फ डुअल वहाँ पे डुअल गीगाबाइट पोर्ट था, डुअल इंटरनेट पोर्ट, और शायद पावर फेजिंग में थोड़ा बहुत अपग्रेडेशन था। उसके अलावा जो पावर फेजिंग का अपग्रेडेशन ओवरक्लॉकिंग में काम आता है, तो हम लोग ओवरक्लॉक नहीं करते हैं, तो गेमिंग थ्री मुझे लगा कि ज़्यादा अच्छा होगा। और मेटल शील्डिंग है GPU के लिए, जो GPU सैगिंग में GPU सैगिंग नहीं होने देता है, जो Asus में नहीं था उस प्राइस टैग में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे ही सेटअप टूर या फिर बिहाइंड द सीन, जो काफ़ी मजाक होता है यहाँ पे सेटअप में या फिर ऑफिस में, अगर मैं वैसा वीडियो आपको लिए आपके लिए अपलोड करूँ या फिर वीडियो के अंत में जोड़ दूँ कुछ वीडियो के अंत में, तो मुझे ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में, मैं आपके कमेंट के लिए वेट करूँगा। और तब तक के लिए अलविदा, आपसे फिर मुलाकात होगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में।